अगर आपका YouTube channel motivational quotes का है, इसमें आप अपने विचार देते हैं, मोटिवेट करते हैं सब लोगों को, तो इस चैनल की कैटेगरी क्या होगी इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीटली बताने वाला हूं। क्योंकि अगर आप एक यूट्यूब चैनल बनाते हैं और उसमें वीडियो भी अपलोड करते हैं, लेकिन उसमें कैटेगरी सही तरीके से सिलेक्ट नहीं कर पाते हैं, जिससे आपका वीडियो वायरल नहीं हो पाता है। कैटेगरी सही तरीके से सिलेक्ट करने से क्या होता है कि यूट्यूब को ये पता चल जाता है कि आप अपने चैनल में किस तरह की वीडियो अपलोड करते हैं, तो वो आपके चैनल की वीडियो को वायरल करने लगता है। मतलब कि जो लोग सर्च करेंगे ना मोटिवेशनल वीडियो, तो आपका वीडियो उसमें वो रिकमेंड करेगा, मतलब कि आपके व्यूवर्स तक वो पहुंचाएगा। जब कैटेगरी ही सही तरीके से सिलेक्ट नहीं करेंगे तो उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। तो मोटिवेशनल कोट्स का चैनल अगर आपका है तो उसमें आप कौन सी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे इसके बारे में मैं आपको विस्तार से समझाने वाला हूं। तो अगर आप कैटेगरी के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज technical ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मोटिवेशनल कोट्स चैनल की कैटेगरी बताने के लिए हमें मोबाइल की स्क्रीन पर जाना पड़ेगा। अगर मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर समझाऊंगा ना तो उसमें आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं।
दोस्तों, मोटिवेशनल कोट्स चैनल की कैटेगरी बताने के लिए हम मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं। तो यहाँ से हमें ओपन करना है बाई टू स्टूडियो। तो मैं अपने चैनल का बाई टू स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मेरा चैनल ओपन हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से एक वीडियो आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैं अपने चैनल का एक वीडियो सेलेक्ट कर देता हूँ आपको समझाने के लिए। ओके, एग्जाम्पल के लिए मैं यही वाला वीडियो सेलेक्ट कर देता हूँ। ये सेलेक्ट कर दिया वीडियो। अब आप ये समझ लीजिए कि ये मोटिवेशनल कोट्स का वीडियो है। ओके, ये एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है कि थोड़ा इसको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ लिखा है मोर ऑप्शन, जिसमें लिखा है टैग, कैटेगरी, कमेंट। तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। ये मैंने क्लिक कर दिया तो सबसे ऊपर टैग आएंगे, फिर यहाँ पर कैटेगरी आएगी। तो इसी कैटेगरी के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ये क्लिक कर दिया तो यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी आ जाएंगी, मतलब कि हर चैनल की हर प्रकार के वीडियो की कैटेगरी यहाँ पर रहती है। तो जिससे रिलेटेड आपका वीडियो हो उसको आप सेलेक्ट कर देंगे। ओके, तो आपका मोटिवेशनल कोट्स का चैनल है तो उसके लिए कौन सी कैटेगरी आप सेलेक्ट करेंगे, इसके लिए आपको सेलेक्ट करना है people and blogs. People and blogs category आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऐसी कोई दूसरी कैटेगरी नहीं दी होती है जिससे आप मोटिवेशनल चैनल के लिए वो सेलेक्ट कर सकें। तो आप यही सेलेक्ट कर लीजिएगा पीपल एंड ब्लॉग्स। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका एग्जाम्पल ये है कि यहाँ से मैं स्किप करता हूँ और आपको और दिखाता हूँ एक जगह। ये देखिए, इसका एग्जाम्पल ये है पीपल एंड ब्लॉग्स है ना, इसको किसने सेलेक्ट किया है, इसको मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर लिखा संदीप महेश्वरी, मतलब कि संदीप महेश्वरी को आप जानते ही होंगे, ये बहुत अच्छा मोटिवेशनल वीडियो बनाते हैं, तो इन्होंने यही वाली कैटेगरी सेलेक्ट की है, तो आप भी इसी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। और आपको मैं दिखाता हूँ, और ये देखिए यहाँ पर लिखा है डॉक्टर विवेक बिंद्रा, ये भी इसी कैटेगरी को सिलेक्ट करते हैं। बहुत ज़्यादा सर्च करने के बाद मेरे को ये मिला। पहले मैं भी कंफ्यूजन में था कि मोटिवेशनल कोट्स चैनल के लिए कौन सी कैटेगरी होगी, तो फिर मेरे को ये वाला मिला, तो इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपको कौन सी सेलेक्ट करनी है फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। बाईटी स्टूडियो में जाएंगे, यहाँ पर आपको पीपल एंड ब्लॉग्स चैनल की कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। ओके, यहाँ पर आपको people and blogs category select कर लेना है मोटिवेशनल कोट्स के लिए, ठीक है ना। ये कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ बैक जाएंगे और यहाँ से सेव कर देंगे। मैं सेव नहीं करूँगा क्योंकि मेरा ये टेक्निकल का चैनल है। आपका मोटिवेशनल कोट्स का है तो आप वही वाली कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। Okay, people and blogs.
तो उम्मीद है कि जो मैंने आपको मोटिवेशनल कोट्स चैनल की कैटेगरी बताया है वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो technical ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you दोस्तों, जय हिंद।